Hello friends and welcome back to Motor Redefined. मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त अरिंदम घोष और आज फाइनली मैं आप लोगों के लिए लेकर हाजिर हूं all new 2023 Harley Davidson X440। और टाइटल थंबनेल से आप लोगों ने समझ ही लिया होगा, video के दौरान मैं आप लोगों के साथ बाइक की एक डिटेल review शेयर करूंगा। क्या यहाँ पर आपको Features देखने को मिल रही है, कितना आपको यहाँ पर पे करना होगा, Mileage, स्पेसिफिकेशन, सब कुछ मैं आप लोगों को बताऊंगा। और video के अंत तक आप लोगों को ये भी पता चल जाएगा कि 2023 में ये बाइक खरीदना आप लोगों के लिए कितना ज़्यादा किफ़ायती हो सकता है। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले very special thanks to Bengal Harley Davidson for providing me this bike, ताकि मैं आप लोगों तक ये review पहुंचा सकूं। अगर आप लोग वेस्ट बंगाल के हावड़ा हुगली कोलकाता में रहते हैं और कोई भी आप हार्ले डेविडसन का प्रोडक्ट खरीदना चाहते हैं, शोरूम को आप कॉन्टैक्ट बिल्कुल कर सकते हैं। डिटेल्स अभी आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रही होगी। तो चलिए दोस्तों review शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों वॉक अराउंड स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले मैं आप लोगों को की दिखा दूं, हार्ले डेविडसन की लोगों के साथ आप लोगों को यहाँ पर ये जो वेव की है वो यहाँ पर देखने में मिलती है। अब मैं आपको हेडलैम्प सबसे पहले बताना चाहूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर हार्ले डेविडसन की एक जो ब्रांडिंग है वो यहाँ पर की गई है। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर जो की है वो इंसर्ट करके बता दूँ कि हेडलैम्प आप लोगों को जलती हुई कैसे दिखेगी। जैसे आप इसको यहाँ पर इग्नाइट कर रहे हैं, मतलब स्विच जैसे ऑन कर रहे हैं, देखिए अभी हार्ले डेविडसन वो आपको ओपन आई से दिखेगी, मतलब कैमरा में वो जस्टिफाई नहीं हो पा रही है। तो यहाँ पर जो एलईडी डीआरएल है वो आपको यहाँ पर जलती हुई दिख रही है। बाकी ऑल एलईडी हेडलैम्प है। एक बार इसकी जो इग्निशन है उसमें आप लोग को ऑन करके बताओ। यहाँ पर देखिए पूरा, अभी देखिए आप लोग को यहाँ पर दिख रही है हार्ले डेविडसन यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है। तो पूरा एलईडी हेडलैम्प आपको यहाँ पर मिल रहा है। और अगर आप high beam, low beam, pass light का स्विच इस्तेमाल करना चाहते हैं तो वो भी आप लोगों को यहाँ पर इंटीग्रेटेड दी गई है, जो कि कुछ इस तरीके से काम करेगी पास लैम्प का स्विच, ठीक है। तो ये जो है वो भी मैंने आप लोगों को बता दिया है, इसको कर देते हैं बंद। और नीचे अगर आप लोग देखते हैं तो यहाँ पर आप लोग को ये flexible type of turn indicators मिल रहे हैं। भले आप लोगों को थोड़ा रेट्रो सा लुक दी है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एलईडी की आप लोगों को बिल्कुल देखने में मिल जाती है। दोनों साइड में आप लोगों को सेम ही मिल रही है। सामने अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर पूरी तरीके से ये मेटल फिनिश आप लोगों को देखने को मिल रहा है। नीचे अगर मैं आप लोगों को बताऊँ तो मडगार्ड भी आप देख सकते हैं काफ़ी तगड़ी क्वालिटी की है और ये आप लोग को यहाँ पर मेटल की ही बिल्कुल देखने में मिल रही है। जहाँ तक बात है टायर की तो बता दूं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जैपर की, एम आर एफ जैपर की टायर आप लोगों को मिल रही है। सेक्शन की जहाँ तक बात है हंड्रेड बाई नाइन्टी सेक्शन की आप लोगों को यहाँ पर ये जो टायर है बिल्कुल देखने में मिल रही है। और ये जो व्हील आप देख पा रहे हैं ये आप लोगों को एटीन इंचेस की देखने में मिलती है। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर एक डिफ्रेंसिएशन बताना चाहूँगा। वैसे आप लोग को यहाँ पर टोटल तीन वेरिएंट देखने को मिलता है। ये जो आप लोग वेरिएंट देख पा रहे हैं ये है टॉप एंड मॉडल, ठीक है। इसको कंपनी ने नाम दिया है एक्स फोर फोर्टी एस। अगर मैं आप लोगों को मिड वेरिएंट के बारे में बताऊँ तो वहाँ पर आप लोगों को एक्स फोर फोर्टी विविड देखने को मिलती है। कलर वाइज अगर आप लोग देख रहे हैं तो टॉप मॉडल में आप लोग को सिर्फ यही कलर देखने में मिलती है। थ्रू आउट द वॉक अराउंड आप लोग इसकी जो व्यू है थ्री सिक्सटी वो भी देखने को मिल जाएगी। देन अगर आप लोग मिड वेरिएंट में आते हैं, विविड वेरिएंट में, वहाँ पर आप लोग को रेड ब्लैक कलर देखने में मिलती है और रेड ग्रे ब्लैक कलर भी देखने को मिल जाती है। देन अगर आप लोग इसकी बेस वेरिएंट पे चले जाते हैं वहाँ पर आप लोगों को एक्स फोर फोर्टी डेनिम देखने को मिलता है, वहाँ पर भी कलर एक ही देखने को मिलता है। बाकी सारी कलर जो है वो आप लोगों ने भी स्क्रीन पर देख ली होगी। अब बेसिक में हम लोग को कुछ डिफरेंसेस बताना चाहूँगा। अगर आप लोग बेस वेरिएंट पे जाते हैं तो वहाँ पर आप लोग करीबन two lakh twenty nine thousand एक शोरूम प्राइस पे कर रहे हैं। और एक चीज़ मैं आप लोग को ये बता दूँ, अभी थर्ड अगस्त तक आप लोगों को यहाँ पर मतलब सबसे पहले प्राइस बता दूं मैं आप लोगों को, बेस वेरिएंट के price two lakh twenty nine thousand, then अगर आप लोग मिड वेरिएंट पे जाते हैं two lakh forty nine thousand, और अगर आप लोग टॉप मॉडल पे आते हैं ये वाली मॉडल पे तो two lakh sixty nine thousand आप पे कर रहे हैं। लेकिन ये जो प्राइस है ना ये इंट्रोडक्टरी प्राइस है, ठीक है। थर्ड अगस्त के बाद से ये जो प्राइस है ये भी बढ़ने वाली है। जैसे आप लोगों ने स्पीड 400 वाले में देखा था दस हज़ार कंपनी ने बढ़ा दिया है, दस हज़ार बुकिंग होने के बाद सेम काइंड ऑफ आप कह सकते हैं कि वैसे कुछ यहाँ पर भी होने वाला है। तो प्राइसेस भी चेंज हो सकती है। अब मैं बता दूं कि डिफरेंसेस क्या क्या है। बेस मॉडल में अगर आप लोग आते हैं, पहला तो यह है कि आप लोगों को जो कलर है पूरी तरीके से डिफरेंट देखने को मिलेगा। देन अगर मैं बताऊं तो वहाँ पर आप लोग को अलॉय का डायमंड व्हील नहीं मिलेगी। देन आप लोगों को जो ब्लूटूथ जो है वो भी आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। देन अगर आप लोग यहाँ पर सेकंड टॉप वेरिएंट में आते हैं तो वहाँ पर आप लोगों को ये जो डायमंड कट अलॉय व्हील है ये देखने को नहीं मिल रही है। देन वहाँ पर कलर तो आप लोगों को डिफरेंट मिल ही रही है, वहाँ पर भी आप लोगों को ब्लूटूथ देखने को नहीं मिल रही है। और हाँ, अगर मैं बेस वेरिएंट की बात करूँ तो यहाँ पर आप जो इंजन के यहाँ पर जो फिन्स वगैरह देख रहे हैं वहाँ पर भी आपको चेंज देखने में मिलती है। देन अगर आप टॉप मॉडल पे आते हैं यहाँ पर तो क्या क्या चीज़ आपको मिल ही रही है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। अब चलते हैं यहाँ पर इसकी मतलब सेफ्टी सिस्टम पे। डुअल चैनल एबीएस आप लोग को यहाँ पर देखने में मिलता है, तो यहाँ पर सेफ्टी में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। फ्रंट में अगर आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं तो 320 mm की आप लोग को यहाँ पर डिस्क देखने में मिल जाती है। और वहीं अगर मैं आप लोग को सस्पेंशन के बारे में बताऊं तो आप लोग को 43 mm की यूएसडी फोक यहाँ पर मिल रही है। अब बाइब्रे की कैलिपर तो आप लोग यहाँ पर देख ही पा रहे हैं। अब अगर मैं आप लोग को थोड़ी सी कंपैरिजन बताऊँ ना, अगर आप लोग इसको क्लासिक 350 या मीटोर 350 से वगैरह से कंपेयर कर रहे हैं तो डेफिनेटली आप लोग को चीज़ें यहाँ पर बेहतर ही देखने को मिल रहा है। चाहे आप ये टायर देख लीजिए या फिर अगर आप इसकी ये ब्रेकिंग देख रहे हैं या फिर अगर आप इसकी यूएसडी फोक वगैरह देख रहे हैं क्लासिक या मीटोर 350 से, ठीक है। हाँ, अगर आप लोग स्पीड फोर स्पीड 400 वगैरह में जा रहे हैं तो वहाँ पर आप लोगों को सेटअप डिफरेंट देखने को मिलती है। और अब अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर power house of the bike engine के बारे में बताऊं तो यहाँ पर आप लोगों को 440 cc single cylinder air oil cool fuel injected engine यहाँ पर देखने में मिलती है। और अगर मैं आप लोगों को पावर फिगर्स के बारे में बताऊं दोस्तों तो आप लोगों को यहाँ पर 27 bhp की पावर मिलती है 6000 आरपीएम पे और 40 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है सिर्फ 4000 आरपीएम। तो आप लोग समझ रहे हैं 4000 आरपीएम मतलब जैसे आप लोग थ्रॉटल घुमाते हैं 4000 आरपीएम पहुंच जाते हैं, तो 4000 आरपीएम पर ही आप लोग को इतना ज़्यादा यहाँ पर जो टॉर्क है वो देखने को मिलता है। तो अगर आप कभी क्रूजिंग वगैरह कर रहे हैं जहाँ पर आप लोगों को मतलब लो एंड टॉर्क की ज़रूरत पड़ती है, मतलब चढ़ाई वाले रास्ते पे, तो वहाँ पर आप लोगों को काफ़ी हेल्प बिल्कुल करेगी। साथ ही आप देख सकते हैं यहाँ पर डेविडसन का जो मतलब ब्रांडिंग वगैरह है थ्री में वो यहाँ पर आपको देखने में मिलता है। और यहाँ पर मैं आपको ये चीज़ दिखाना चाहूँगा, कूलिंग सिस्टम के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ऑयल कूलिंग है वो यहाँ पर दी गई है, फिन्स वगैरह आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। और साथ ही अगर मैं आप लोग को यहाँ पर ये क्रैश गार्ड वगैरह दिखाऊँ तो उसकी भी जो स्टाइलिंग है काफ़ी डिफरेंट आप यहाँ पर देख सकते हैं और काफ़ी तगड़ी भी है। तो काफ़ी अगर, कभी अगर गाड़ी साइड वाइज अगर कभी पलटती भी है तो भी मतलब डेंट स्क्रैचेस वगैरह की जो पॉसिबिलिटी होती है वो भी काफ़ी हद तक यहाँ पर कम बिल्कुल हो जाती है। और यहाँ पर ये जो आप देख पा रहे हैं ये चासी वगैरह भी आप लोगों को यहाँ पर काफ़ी मतलब तगड़ी क्वालिटी की मतलब दिख दिख रही है और साथ में ये तगड़ी क्वालिटी की आपको यहाँ पर ये मिल भी रही है। तो इंजन के बारे में यहाँ पर बात हो चुकी है। हाँ, अगेन मैं कहूँगा अगर आप लोग इसको मतलब क्लासिक 350 से कंपेयर कर रहे हैं तो डेफिनेटली यहाँ पर आप लोगों को पावर जो है करीबन सेवन पी एस तक की यहाँ पर आप लोग को ज़्यादा ही देखने में मिल रहा है, तो उसमें आप लोगों को प्रॉब्लम फील नहीं होनी चाहिए, चाहे पावर हो चाहे टॉर्क आप लोग को यहाँ पर ज़्यादा मिल रही है। साथ ही अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर ये फुटरेस्ट वगैरह के बाद में बताऊँ तो क्वालिटी इसकी सही है, ये यहाँ पर बेंड भी हो रही है। और अगर आप लोग यहाँ पर ये ब्रेक लीवर वगैरह देख रहे हैं क्वालिटी इसकी भी सही है। और सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पर एक ये जो Exhaust Sound है ना वो सुनाना चाहूँगा। सबसे पहले ये सुन लीजिए। तो दोस्तों डेफिनेटली मैं ये कहना चाहूँगा आप लोगों से कि ये आप लोगों को हार्ले की जो बड़ी सीसी में गाड़ी आती है वैसे आपको ट्विन सिलेंडर्स वाले जैसे तो नहीं मिल रहे, लेकिन ये कहना चाहूँगा कि थंब बहुत सही मिलती है आपको। अगर आप इसको अगर आप कंपेयर भी कर रहे हैं, अगर आप लोग क्लासिक 350 वगैरह से, मीटर 350 वगैरह से, काफ़ी दमदार आपको मिल रही है, ठीक है। आपको यहाँ पे कोई शिकायत नहीं होगी, मैं आवाज़ की बात कर रहा हूँ, काफ़ी दमदार है। बाकी सुनने में आप लोगों को कैसा लगा है बिल्कुल आप नीचे कमेंट पे लिखकर बताइएगा। और एक बार अगर मैं इसकी जो की है उसको यहाँ पर ऑन कर दूँ तो रेयर सेक्शन में आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूँगा। यहाँ पर आप ये जो टेल लैम्प देख पा रहे हैं मतलब काफ़ी सही लग रही है देखने में। आप लोगों का क्या कहना है बिल्कुल बताइएगा। एक चीज़ मैं आप लोग को यहाँ पर और बताऊँ, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर आप लोगों को ये जो हैजार्ड लैंप है वो भी आप लोगों को मिल रही है। तो जैसे ही मतलब यूथ को बहुत ज़्यादा ये पसंद आती है, तो जैसे आप हैजार्ड लैंप को ऑन कर रहे हैं आप देख सकते हैं ये दोनों इंडिकेटर्स जो है टर्न सिग्नल एक साथ जल रही है, बाकी रिफ्लेक्टर है, नंबर प्लेट लगाने की जगह आपको मिल रही है। और अगर आप यहाँ पर टायर देख रहे हैं दोस्तों तो यहाँ पर आप लोगों को ये टायर 140/70 सेक्शन की यहाँ पर बिल्कुल देखने में मिलती है। हाँ, सामने में आपको 18 इंचेस की अलॉय व्हील मिल रही थी, यहाँ पर आप लोगों को ये 17 इंचेस की अलॉय व्हील बिल्कुल देखने में मिल जाती है। Again it's better than Classic 350 या फिर मीटियोर 350 अगर आप कह रहे हैं तो। और वहीं अगर आप लोग ब्रेकिंग सिस्टम देखते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को 240 एम की देखने में मिलती है, ठीक है। यहाँ पर एबीएस की रिंग आप देख पा रहे हैं, बाइब्रेक की कैलिपर तो यहाँ पर है ही। और साथ ही अगर मैं आप लोगों को सस्पेंशन बताऊँ तो एक बार दोनों ही साइड में आप लोगों को दिखा दूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेवन स्टेप एडजस्टेबल, मतलब समझ सकते हैं दोनों ही आप लोग यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हो, सेवन स्टेप एडजस्टेबल है। यहाँ पर आप देखिए एडजस्ट करने के लिए ये जरी ये सारी जो चीज़ें यहाँ पर आपको मिल रही है, तो काफ़ी जो है आप अपनी मतलब राइड को काफ़ी आप कंफर्टेबल भी यहाँ पर बिल्कुल बना सकते हैं। अब बात करते हैं बाइक की डायमेंशन के बारे में। सीट हाइट अगर आप लोग देखते हैं तो यह 805 एम की बनती है। और अगर आपकी हाइट ना अगर मतलब फाइव फाइव तक की भी आप आराम से बाइक को राइड कर पाएंगे, कोई प्रॉब्लम ऐसे आपको नहीं होनी चाहिए। और अगर आप लोग यहाँ पर ये कंफर्ट देख रहे हैं ना तो मैं कहूँगा ये मतलब आपको काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल ही देखने को मिल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और स्पेस की जहाँ तक बात है, आप देख सकते हैं चाहे राइडर हो पिलियन हो, काफ़ी अच्छा स्पेस भी मिल रहा है, तो उसके लिए भी प्रॉब्लम नहीं है। और ये ग्रैब हैंडल अगर आप लोग देख पा रहे हैं तो ये भी आपको काफ़ी स्टडी जो मतलब ग्रैब हैंडल है वो दी गई है। तो अगर आप पकड़ के बैठ रहे हैं, अगर आप राइडर है पीछे, तो क्योंकि एक्सेलरेशन काफ़ी सही मिलेगी आपको बाइक में, तो गिरने का डर भी नहीं होगा। तो ये तो मैंने आपको सीट के बारे में बताया है। अब अगर मैं आप लोग को यहाँ पर ये टैंक के बारे में बताऊँ तो एक बार टैंक का जो लुक है वो मुझे आपको दिखाने दीजिए। ये पूरा देखिए आप, यहाँ पर आपको जो लोगो वगैरह है वो यहाँ पर आपको मिलेगी। ये पूरा स्टिकरिंग है, ठीक है। और यहाँ पर आपको ये Harley Davidson X440 का जो लोगो है, थ्री डी लोगो, वो आप लोग को यहाँ पर मिल रही है। बाकी देखने में काफ़ी ज़्यादा सही लग रही है। अगर आप लोगों ने इसको रियल में देखा है तो आप लोगों का एक्सपीरियंस कैसा है नीचे कमेंट पे लिखकर आप बिल्कुल शेयर कर सकते हैं। हाँ, आप मुद्दे पर आते हैं। टैंक आप लोगों को यहाँ पर 13.5 लीटर्स की देखने को मिल रही है और अगर आप कंपनी के हिसाब से देख रहे हैं तो करीबन आप लोगों को यहाँ पर 30 से 35 किलोमीटर तक की जो Mileage है वो भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। अब ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में बात करते हैं दोस्तों, ये ये भी आपको काफ़ी सही मिलती है। 170 एमएम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आप लोगों को यहाँ पर मिल रही है। और वेट, ताजुब की बात है, वेट अगर आप लोग देख रहे हैं तो वो भी आप लोगों को 190 केजी की ही देखने को मिलती है, जो अगेन अगर आप इसको मतलब क्लासिक 350 वगैरह से कंपेयर करते हैं तो उससे आप लोग को यहाँ पर ये पाँच साढ़े चार किलो तक हल्की ही देखने को मिलेगी। अब अगर आप नीचे यहाँ पर देख रहे हैं ना तो आप देखिए यहाँ पर भी ये जो मतलब इंजन जो काउल है ये मेटल की बनी है और ये काफ़ी तगड़ी क्वालिटी की आपको यहाँ पर देखने में मिल जाती है। एक चीज़ यहाँ पर जो मैं बताना भूल रहा था वो है इसकी स्टैंड के बारे में। मेन स्टैंड आप लोग को यहाँ पर नहीं मिल रही है, साइड स्टैंड मिल रहा है। Side stand engine cut off sensor भी आप लोगों को मिलता है और सिक्स स्पीड गियर बॉक्स आप लोगों को मिलता है। लेफ्ट में आप लोगों को यहाँ पर इंजन की जो लुक है वो मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा दूँ, कुछ इस तरीके से दिखती है। इंजन फिन्स वगैरह काफ़ी सही लग रही है देखने में। तो one down and five up आप लोगों को यहाँ पर मिल रहा है। Main side stand engine cut off sensor तो आपको मिलता ही है, जो आपको एक्सीडेंट होने से बहुत हद तक यहाँ मतलब चलाते वक्त राहत भी देती है। लेफ्ट में अगर आप लोग आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये ओपन चेन सिस्टम जो है वो आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल देखने में मिल रही है। तो आप कह सकते हैं कि ये थोड़ी सी परफॉर्मेंस ओरिएंटेड बाइक बन जाती है क्रूजिंग के लिए। आप इसको मैक्सिमम यूज़ करने वाले हैं तो थोड़ा सा आपको क्लीन लूप करना होगा ताकि परफॉर्मेंस और लाइफ दोनों ही आपको सही मिल सके। और अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर अभी बताऊँ कि गाड़ी में ये जो मतलब यहाँ पर जो कंसोल है इसको एक बार बंद कर देते हैं। एक बार शुरू से मैं आप लोग को यहाँ पर कंसोल दिखा दूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे आप ऑन करते हैं पूरा ये हार्ली का जो यहाँ पर लोगो है वो दिखाती है। Then देखिए साइड स्टैंड लगी हुई है तो वो आप लोगों को दिखा रही है। Then engine malfunction light Harley की लोगो आप लोगों को यहाँ पर दिखा रही है। Then आप लोगों को यहाँ पर जो स्पीडोमीटर है वो दिखा रही है, टैकोमीटर आप लोगों को दिख रहा है। Then ABS का सेंसर है वो भी यहाँ पर ब्लिंक कर रही है। Then क्योंकि अभी न्यूट्रल में है तो न्यूट्रल पोजीशन सेंसर आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा है। Then यहाँ पर ये जो सारी बटन्स हैं, यहाँ पर ये वाली बटन अगर आप प्रेस करते हैं तो यहाँ पर देखिए अभी आप लोग को ये ट्रिप दिखा रही है। Then अगर आप लोग ये नीचे वाली बटन प्रेस करते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को ट्रिप टू में कितनी जा रही है वो आप लोगों को यहाँ पर दिख जाती है। Then R T M I real time mileage indicator कितनी है वो दिख रही है। रेंज आप लोगों को दिखा देती है, जितना पेट्रोल है उसमें आगे बाइक कितनी जाने वाली है। Then अगर आप अगेन प्रेस करते हैं तो डेट दिखाती है और सर्विस कितनी किलोमीटर में ड्यू है वो भी आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल देखने में मिल जाती है। साथ ही टाइम वगैरह तो आप लोग को यहाँ पर दिख ही रही है और यहाँ पर फ्यूल के सेंसर भी आपको देखने में मिल जाता है। तो ये मैंने आप लोगों को बताया है। एक चीज़ जो यहाँ पे छुपी हुई है ना वो है इसकी, ये आप देख सकते हैं, मतलब यहाँ पर अगर आप मोबाइल चार्ज वगैरह करना चाहते हैं, लॉन्ग राइड्स आप जा रहे हैं तो वो भी आप यहाँ पर बिल्कुल कर सकते हैं। तो पूरी तरीके से मैंने आपको ये जो है बता दिया है। अब स्विच गियर्स पर आते हैं। ये भी इसकी जो क्वालिटी आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतरीन बनाई गई है दोनों ही साइड में, ठीक है। अब मैं आप लोगों को ये बता दूं कि यहाँ पर ये तीनों मतलब अगर आप इसको टॉगल करना चाह रहे हैं तो अप डाउन और यहाँ पर बैक करने के लिए ये वाली बटन इस्तेमाल कर रहे हैं।
यहाँ पर कुछ वो केटीएम जैसी फील आपको मिलेगी। पास लाइट का स्विच देखिए यहाँ पर आपको ये देखने को मिल रही है। देन अगर आप नीचे आते हैं तो पास लाइट की स्विच भी मिल रही है और साथ ही आप लोगों को हाई बीम लो बीम जो है वो भी आप यहीं से ऑपरेट कर सकते हैं। अब अगर आप लोग राइट साइड में आते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मतलब इंजन किल स्विच और स्टार्ट का बटन एक साथ इंटीग्रेट करी गई है। देन आप लोगों को यहाँ पर जो मतलब हज़ार्ड लैंप है वो भी आप लोगों को मिल रही है। और नीचे है एसओएस, मतलब एक यहाँ पर टेक्नोलॉजी और कंपनी इस्तेमाल करेगी, वो मैं आपको अभी बता देता हूँ। यहाँ पर ना ये ब्लूटूथ एनेबल मीटर कंसोल है, तो मतलब अगर आप टर्न बटन नेविगेशन या फिर अगर आप कॉल रिसीव करना चाहते हैं, कॉल को रिजेक्ट करना चाहते हैं, सब कुछ आप लोगों को यहाँ पर दिख जाएगी। और ई सिम का भी आप लोगों को यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है, तो कभी अगर आप ऐसी जगह पर हैं जहाँ पर कनेक्टिविटी नहीं है और आपको कुछ इमरजेंसी है तो आप एसओएस भी यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। इमरजेंसी कॉल वगैरह जो है वो भी यहाँ पर बिल्कुल पॉसिबल है। और अगर आप यहाँ पर ये मतलब हैंडल बार देख रहे हैं तो नॉर्मल सी हैंडल बार मिल रही है, ऐसा बहुत कुछ ज़्यादा आपको यहाँ पर देखने में नहीं मिलती है। और अगर आप ये फ्यूल फिलिंग टैंक देखते हैं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं हार्ली का आप लोगों को जो ब्रांडिंग वगैरह है वो यहाँ पर आपको दिख रही है। तो यहाँ पर दोस्तों पूरी तरीके से जो है बाइक मैंने आप लोगों को यहाँ पर एक्सप्लेन किया है। अब मैं आप लोगों को एक चीज़ रिलेटेड टू इंजन में आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूँगा कि आप लोगों को असिस्टेंट सिपा क्लच भी देखने को मिलता है। तो बिकॉज ऑफ असिस्ट आप लोगों को यहाँ पर ये जो क्लच फंक्शन है काफ़ी आप लोगों को हल्का देखने को मिलेगा। और साथ ही सिपा क्लच क्योंकि है तो अगर आप अग्रेसिव डाउनशिफ्ट करना चाहते हैं हाई स्पीड पे अपने स्पीड को स्लो डाउन करने के लिए तो वो भी आप कर सकते हैं। रियर टायर फिसलने का पॉसिबिलिटी काफ़ी हद तक वहाँ पर कम भी हो जाती है। तो कंप्लीट जो है मैंने आप लोगों को बाइक के बारे में बता दिया है। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहूँगा सत्यवचन की घड़ी में कि कितना ज़्यादा आप लोगों के लिए खरीदना सही होगा। अब देखिए, तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया है तीन वेरिएंट आपको मिल रही है, दो lakh two lakh twenty nine, then mid variant two lakh forty nine, and अगर आप टॉप में आ रहे हैं ये वाले वेरिएंट में तो आप लोगों को two lakh two lakh sixty nine तक में मिल रही है। इंट्रोडक्टरी प्राइस है, मैंने ऑलरेडी बताया है, तीन अगस्त के बाद आप लोगों को प्राइस शायद ज़्यादा ये बढ़ने वाली है, कितना बढ़ेगी आप लोगों को तभी पता चलेगा। तो अगर आप लोग इसको कंपेयर कर रहे हैं विथ क्लासिक 350 वगैरह से, तो प्राइस वहाँ पर भी आप लोग करीबन दो लाख साठ सत्तर हज़ार तक तो वहाँ पर पे ही करते हैं, ठीक है। और वहाँ पर भी अगर आप गाड़ी को सजाते हैं, मैं रॉयल एनफील्ड की स्पेशली बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर आप तीन लाख से ज़्यादा भी पे करते हैं। तो यहाँ पर जब आप आ रहे हैं ना, करीबन मैं मतलब अप्रॉक्सीमेटली अगर आपको बताऊँ तो तीन लाख तीस हज़ार तक में आप लोगों को ये बाइक देखने में मिल सकती है, अगर आप थर्ड अगस्त के पहले अगर आप इसको बुक करा रहे हैं तो। तो आप मतलब तीन लाख से ज़्यादा अगर आप वहाँ पर पे कर रहे हैं, अगर आपको वो बाइक सही लग रही है, अगर आप इसको अगर आप टेस्ट राइड लेके देखेंगे ना तो आपको ये बाइक भी उतनी ही सही लगेगी और अब प्राइस भी उससे ज़्यादा बहुत ज़्यादा आप वहाँ पर पे नहीं कर रहे हैं। और डिफरेंसेस के बारे में मैंने तो यहाँ पर बता ही दिया है। हाँ, अगर आप स्पीड 400 देख रहे हैं तो वो अलग बाइक है, अगर आपको वो सही लग रही है, मतलब लिक्विड कूलिंग वगैरह वहाँ पर है, मतलब वो बाइक अगर आपको चाहिए तो वो भी आप खरीद सकते हैं। प्राइस ऑलरेडी कंपनी ने उसकी भी रिवील कर दी है। तो बाकी ये बाइक मुझे देखने में बहुत सही लग रही है। आवाज़ जो है ना, ये मैं चीज़ कहना चाहूँगा, ये बहुत बढ़िया चीज़ है, क्योंकि हार्ले डेविडसन की एक जो एक सिग्नेचर जो साउंड है ना, वो आप लोग को यहाँ पर बिल्कुल फील होती है। तो दोस्तों ये था मेरा वर्डिक्ट अबाउट 2023 Harley Davidson X440। बाकी आप लोग बिल्कुल बताइएगा बाइक आप लोगों को कैसी लगी और आप लोग यहाँ पर इसको ज़्यादा खरीदना पसंद करेंगे या फिर इसकी जो और वेरिएंट है वो खरीदेंगे या फिर आप यहाँ पर मतलब क्लासिक वगैरह या फिर और दूसरी कोई बाइक खरीदना पसंद करेंगे। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। बहुत जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए बाइक के साथ। Till then ride safe and जय हिंद।